नमस्कार नहीं welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ ये जो इमेजेस है ना Pakistan से, ये इमेज, ये वीडियो, ये दुनिया भर में हो चुकी है वायरल। यहाँ पर आप देख पाओगे ये स्पुतनिक का आर्टिकल है। स्पुतनिक रशियन गवर्नमेंट का सरकारी न्यूज आउटलेट है। ये लोग कह रहे हैं कि Pakistan के नागरिकों को देखा गया कि ये लोग एलपीजी फिल्ड प्लास्टिक बैग लेकर जा रहे थे। बेसिकली आपने अपने घरों में लाल रंग के सिलेंडर देखे होंगे कुकिंग गैस के लिए, उसको हम कहते हैं एलपीजी गैस। तो ये गैस हमेशा सिलेंडर में कैरी की जाती है क्योंकि ये इन्फ्लेमेबल गैस है, फट सकती है। और हो सकता है कि आपने कई केसेस भी देखे हो जहां पर सिलेंडर फट जाता है या फिर गैस लीक की वजह से कुछ एक्सीडेंट होता है, कई लोग मारे जाते हैं। तो एक सेकंड के लिए आप इमेजिन करो कि Pakistan में आज के समय रेगुलर बेसिस पर ना बच्चे ये जो प्लास्टिक का बैग है ये लेकर जाते हैं एक डीलर के पास, यहाँ पर जो कुकिंग गैस है ये भरवा लेते हैं, फिर घर में लेके जाते हैं, फिर घर में ये जुगाड़ से ना इस तरीके से ये गैस जोड़ देते हैं चूल्हे से और इस तरीके से ये लोग बना रहे हैं खाना। ऑफ कोर्स मुझे यहाँ पर ये बोलना पड़ेगा कि ये सब Pakistan के पंजाब प्रोविंस में नहीं हो रहा। Pakistan का पंजाब प्रोविंस आप अगर देखोगे तो काफ़ी हद तक वहाँ पे स्थिति नॉर्मल है, मगर जो बाकी Pakistan के इलाके हैं केपी के, उसके अलावा बलूचिस्तान जहां पे आज के समय Pakistan तालिबान की भी प्रॉब्लम है, वहां पर ये दृश्य कॉमन है। और मैं आपको ये बता रहा हूं ये एक बहुत ही ज्यादा डेंजरस एग्जाम्पल सेट किया जा रहा है Pakistan में, क्योंकि बहुत ही जल्द क्या होगा कि ये जो स्टाइल है गैस कैरी करने का ये अफ्रीका में भी कॉपी किया जाएगा और इससे इवेंचुअली देखो चांसेस बढ़ जाते हैं कि एक्सीडेंट हो जाए। कि आप खुद इमेजिन करके देखो, ये बड़े बड़े बैग कोई सड़क पे लेके जा रहा हो, कुछ हादसा हो गया, कुछ अनहोनी हो गई, बड़ा ब्लास्ट होगा। और ऑब्वियसली अगर मुझे पता है कि ये डेंजरस है, Pakistan में जो सरकार है, जो अथॉरिटी है, उनको भी पता होगा ये डेंजरस है, तो Pakistan की सरकार ने वैसे ही ये बैग बैन कर रखे हैं। जो दुकानदार ऐसे बैग बेच भी रहे हैं उन पर फाइन लगता है। मगर प्रॉब्लम यह है कि देश में एक तो कुकिंग गैस की कमी है, उसके अलावा लोगों में गरीबी भी बढ़ती जा रही है। उस वजह से लोग एक बार को रिस्क फेस करके भी ना ये बैग का ही इस्तेमाल कर रहे हैं इलीगल तरीके से कुकिंग गैस यूज करने में, क्योंकि इससे थोड़ा सा पैसे बच जाते हैं, सिलेंडर से सस्ता पड़ता है इनको ये। और ये जो मैंने आपको बैग वाली बात बताई है ना, देखो ये तो जो वीडियो है ये हो गई है वायरल, मगर ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है। पूरा आइसबर्ग आप अगर देखो तो Pakistan में एक ऐसा energy crisis चल रहा है जो शायद हमने साउथ एशिया में श्रीलंका के अलावा किसी कंट्री में नहीं देखा होगा। Pakistan की सरकार ने हाल ही में एक एनर्जी कंजर्वेशन प्लान किया है एनफोर्स, जिसमें बहुत ही अजीब बातें लिखी है। Pakistan में सारी मार्केट साढ़े आठ बजे बंद हो जाएंगी, रेस्टोरेंट्स दस बजे बंद हो जाएंगे। इससे Pakistan की सरकार को उम्मीद यह है कि बिजली कम खर्च होगी और इससे Pakistan की सरकार को उम्मीद है कि 62 बिलियन पाकिस्तानी रुपीस ये बचा लेंगे, डॉलर्स नहीं, 62 बिलियन पाकिस्तानी रुपीस। उसके अलावा जनता को भी कहा गया है कि सोशल मीडिया में ये अवेयरनेस फैलाइए कि सरकार के पास पैसा नहीं है, जितनी ब-, जितनी बिजली आप सेव करोगे सरकार का पैसा बच जाएगा, और तो और सबसे ज़्यादा अजीब बात यह है कि Pakistan ने अपने देश में बल्ब्स और फैंस की जो मैन्युफैक्चरिंग है इस पर भी रोक लगा दी है ताकि एक्सेस एनर्जी कंजम्पशन ना हो। अभी आप यहाँ पर कहोगे वेट, लोग अगर एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं सरकार बिल के पैसे वसूलती है। नहीं, देखो सरकार Pakistan में देती है बहुत बड़ी सब्सिडी, तो इनकी सरकार चाहती नहीं है कि सारा जो आप कह लो भार है ये अचानक से जनता के ऊपर गिर जाए और बिजली के रेट्स अचानक से डबल हो जाएं। तो इसलिए ये अपनी जनता को कह रहे हैं कि बिजली इस्तेमाल ही मत करो क्योंकि इसका ऑल्टरनेटिव बहुत ख़राब है। एक बार इलेक्ट्रिसिटी के रेट बढ़ गए तो कम नहीं होंगे। और Pakistan की प्रॉब्लम यहाँ नहीं रुकती, जी हाँ, इसके आगे और है। Pakistan की रेलवे के पास भी ना आज के समय डीजल यूज करने के पैसे नहीं हैं और बताया जा रहा है कि आने वाले एक दो दिन में अगर स्थिति ऐसी बनी रही तो हो सकता है कि Pakistan का जो रेलवे नेटवर्क है ये भी कोलैप्स कर जाए। ना मैं अगेन कहूंगा ये अपने आप में स्टडी है जो Pakistan में इस वक्त हो रहा है, दिस इज वेरी यूनिक. मैं कई अफ्रीकन कंट्रीज में भी देखता हूँ ये हालत देखने को नहीं मिलती। अब ऑब्वियसली आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा, मगर Pakistan के साथ ये सब हो क्यों रहा है? ये नेचुरल गैस का इशू, इलेक्ट्रिसिटी का इशू, इसका मेन कॉज क्या है? देखिए मेन कॉज सिंपली यही है, Pakistan के पास पैसे नहीं है। नहीं तो कुकिंग गैस की वैसे अगर हम बात करें, अगर सिंपली हम एलएनजी की बात करें, ठीक है, एलपीजी की बात नहीं करा, एलएनजी की बात करूं अगर मैं, तो इंडिया ने पिछले फाइनेंशियल ईयर में 10 बिलियन डॉलर से भी ऊपर खर्च दिए थे एलएनजी को इंपोर्ट करने में। एलएनजी बहुत महंगी पड़ती है। उसके अलावा अगर आपको एलपीजी चाहिए, क्योंकि देखो हमारे देश में कोई एलपीजी तो है नहीं, हमें एलपीजी बाहर से परचेज करनी होती है या फिर हम नेचुरल गैस रॉ फॉर्म में परचेज करते हैं, फिर इंडिया में जो रिफाइनरीज हैं उनसे बनाते हैं कुकिंग गैस, और फिर हमारे जो घर हैं वहाँ पे हम सिलेंडर के जरिए या फिर पाइपलाइन के जरिए भेजते हैं ये गैस। तो Pakistan के सामने प्रॉब्लम ये है कि पहली बात तो इनके जो पुराने रिजर्व थे एलपीजी के, एलएनजी के, ये एग्जॉस्ट हो रहे हैं। जी हाँ, Pakistan के पास थोड़े बहुत रिजर्व थे, वो ये इस्तेमाल करते थे, ये अब बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाले हैं। और इंटरनेशनली आप अगर देखोगे तो कुकिंग गैस के दाम रिसेंटली बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, कुछ अभी कंट्रोल हुए हैं मगर अभी भी कुकिंग गैस के दाम बहुत ज़्यादा है। तो Pakistan अपने बहुत ज़्यादा कम विदेशी मुद्रा भंडार से ये परचेजिंग नहीं कर पा रहा। और फिर देखो अगर हम बात करें एलपीजी के सिलेंडर की, भारत में भी एलपीजी का सिलेंडर बहुत महंगा पड़ता है। आप अगर देखो तो ये जो चौदह केजी का सिलेंडर आता है इंडिया में, ये दिल्ली में हज़ार रुपये से ऊपर का मिलेगा। एक्चुअली इंडिया की हर स्टेट में ही आप अगर देखो तो हज़ार ग्यारह सौ के आसपास का आपको पड़ेगा ये सिलेंडर। और सेम केस Pakistan में भी है। मगर क्या था कि पिछले साल तक इनके जो बहुत ज़्यादा आप कह लो पुअर इलाके हैं, केपीके हो गया या फिर बलूचिस्तान हो गया, वहाँ पर भी लोग ऐसे सिलेंडर वाली गैस परचेज कर लेते थे। मगर फिर जो बाढ़ आई है ना, उससे लोगों का जो थोड़ा बहुत रोजगार था, जो उनकी दुकानें थी, जो सड़कें थी, सब डिस्ट्रॉय हो चुका है। Pakistan में पॉवर्टी आप अगर देखोगे ना तो ये 35% बढ़ चुकी है। जी हाँ, poverty rate rises by 35%। तो जब लोग जब लोग बहुत गरीब होंगे तब वो पाई तब वो पाई पाई बचाने की कोशिश करेंगे। और Pakistan के लोग जो ये परचेज कर रहे हैं ना बलून, उनको पता है, उनको पता है कि आज नहीं तो कल हादसा होगा। मगर कई लोगों ने कहा है कि क्या करें, मजबूरी है, अगर हम इस तरीके से गैस नहीं परचेज करेंगे तो भूखे मर जाएंगे। और इसलिए और इसलिए लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर कि 1500-2000 के आसपास के ये जो बैग्स है परचेज करते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये बैग परचेज करके किसी सरकारी डीलर के पास जाते हैं, वो यहाँ पर भरता है, वो यहाँ पर भरता है कुकिंग गैस। नहीं, ये लोग इलीगल तरीके से जो गैस की थोड़ी बहुत पाइपलाइन है ना, वहाँ पर वहाँ पर जाते हैं और उधर इलीगल तरीके से परचेज की जाती है ये गैस। तो पूरा जो ये काम है इट इज़ इलीगल. मगर जब आपके देश में 35% पॉवर्टी रेट बढ़ेगा तो लोग इस तरीके से अपनी जान पर भी खेलेंगे। अब यहाँ पर आप एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, Pakistan सिंपली रशिया से कुकिंग गैस परचेज क्यों नहीं कर लेता? ये बात कर रहे थे कि रशिया से परचेज करेंगे, हम लोग तो परचेज करते हैं नेचुरल गैस रशिया से, ये लोग परचेज क्यों नहीं कर लेते? देखो प्रॉब्लम यहाँ पर यही आती है कि Pakistan ना अभी भी इनके पास प्रॉपर एक पाइपलाइन का नेटवर्क है नहीं जो केपी के या फिर बलूचिस्तान के वेरियस इलाकों में जाता हो। तो रशिया की गैस अगर आ भी गई ना तो इनके जो दूर दराज के इलाके हैं वहां तक ये गैस पहुंचाना ही बहुत ही ज़्यादा कठिन कार्य होगा। और सबसे बड़ा झटका Pakistan को मेरे हिसाब से लगने वाला आने वाले कुछ आई I mean mean, दिनों में हो सकता है, हफ्तों में हो सकता है, रियली डिपेंड्स। एक तो क्या है कि इनके पास डीजल की कमी है, पैसा कुछ है नहीं इनके पास कुछ परचेज करने के लिए, तो डीजल की कमी है। उसके अलावा ना इन्होंने बहुत सारी रेलवे की जो बोगी है ये इंपोर्ट कर रखी है चाइना से। ये बिल्कुल आज के समय नॉन फंक्शनल है, चल नहीं रही। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक देश में जहाँ पे ऑलरेडी सड़कें बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, रेलवे नेटवर्क भी अगर ठप पड़ जाए तो क्या हाल होने वाला है। और अगेन ये सब एक ऐसे टाइम में होगा जब Pakistan की मिलिट्री एक बड़ा ऑपरेशन स्टार्ट करने वाली है Pakistan तालिबान के अगेंस्ट। तो एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा चैलेंज लेके आएगा अगेंस्ट Pakistan. इंडिया को यहाँ पर देखना होगा कि हम क्या कर सकते हैं, what we can do. India को ऑफकोर्स यहाँ पर देखना होगा कि हमारे पास ऑप्शंस क्या है, क्या हम कर सकते हैं स्ट्रेटेजिकली, क्या जो Pakistan ने हमारे साथ करने की कोशिश करी थी कारगिल में, क्या हम भी करें वो ऐसा। डेफिनेटली इस पर विचार इंडिया में कहीं ना कहीं हो रहा होगा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि हमारे unacademy के सारे कोर्सेज पर अभी मैसिव डिस्काउंट चल रहा है। सीडीएस एग्जाम्स को आप अगर देखें, सीडीएस, एफकैट, एनडीए एग्जाम्स में आप अगर देखो तो आपको मैसिव डिस्काउंट मिलता है 23% का। ये डिस्काउंट 6 तारीख के बाद खत्म हो जाएगा। तो अगर आप मान लीजिए तैयारी कर रहे हैं सीडीएस की तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। आप देख पाओगे 23% का फ्लैट आउट डिस्काउंट आपको मिल रहा है। सिंपली यहाँ पे आपको कोड यूज करना है PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। सिर्फ five forty five rupees per month में आप 12 महीने का C D S AFCAT course कर सकते हैं परचेज। तो यूज करिए code PD10 and save money. याद रखिएगा 6 जनवरी को ये डिस्काउंट समाप्त हो जाएगा।